प्रेस दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आप और नेवर मिस अनाधर अबडेट नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपको दोस्ता हरिश्मन सर और आप सभी का स्वागत अपने इस यूट्यूब चैनल मिस्टर ग्रोथ मैं फ्रेंट्स आज की वीडियो में मैं आपको तीन ऐसी जबरदस्त कमांड्स के बारे में बताने वाला हूँ जिससे आपके PC या लैप्ट slow work करता है लेकिن अगर आपको ये तीनों कोमांड्स आती होंगी अगर आप लैप्टोप कंप्यूटर यूज़ भी नहीं करते हैं लेकिन अगर आपको इन तीनों कोमांड्स के बारे में पता होगा तो कभी आप मांन लीज़ें अपने लेटिव के घर पर जाते हैं या फि अच्छी बात यह है कि फ्रेंट्स यह Windows 7, XP, Windows 8, 10, PCA Laptop हर जगा पर same method से ही work करती है और computer professionals को ही यह तीनों commands के बारे में जानकरी होती है जल्दी से कोई इनकी information आपके साथ share नहीं करता है जिसको भी इसके बारे में जानकरी होती है अगर आपको यह तीनों commands पहले से आती हों ठीक है फ्रेंट्स अब चलते हैं laptop की screen पर वहां मैं आपको पता जता हूँ कि इन तीनों commands को किस तरह से आपने apply करना है ठीक है फ्रेंट्स अब हम आगे हैं अपने laptop की screen पर यहाँ पर फ्रेंट्स देखिए आप चाहिए कोई भी Windows यूज़ कर रहे हूं Windows 7, 8, 10, XP जो भी को Windows में शायद आपको यहाँ पर वो option मिल जाएगा अगर कहीं भी search का option हो तो आपने search वाले option में जाना है यहाँ पर आपको type करना होगा run run इसके बाद देखिए यह आपके सामने आ जाएगा इस पर click कर दीजिए अब देखिए पहली command है यह आपके सामने लिके हुए prefetch यह आ यहाँ पर जितनी भी files होंगी आपने सारी files को select कर लेना है इसके बाद आपने इन सभी files को यहाँ से delete कर देना है इसके बाद देखिए यहाँ पर जो भी option आएगा यहाँ पर लिखकर आपने इस box पर click कर देना है इसके बाद आपको skip पर click कर देना है यानि कि यह दो कुछ ऐसी जुरूड़ी फाइल्स होंगी, जिससे कि सिस्टम को running में problem हो सकती है, इसलिए आपने इन फाइल्स को delete नहीं करना है, तो यहां से हम इसको close कर देते हैं, इसके बाद अब बारी है हमारी second command की, दुबारा से हम वही run वाला option ओपन करेंगी, इसके बाद यहां पर आप आपको second command टाइप करनी है, T E M P, यह टाइप करने के बाद आपने enter पर क्लिक कर देना है, अब देखिए जितनी फाइल्स यहां पर आगी है, आपने इनको select कर लेना है, select करने के बाद आपने control प्लस A बटन दबाना है, keyboard से select करने के लिए, इसके बाद जैसे mouse का right बटन क्लिक करेंगे, तो यहां पर आपके सामने यह option आजाएंगे, फिर आपने इनको delete कर देना है, इसके बाद फिर वही same, इस box पर क्लिक करना है, फिर आपको skip कर देना है, फिर आपको box पर क्लिक करना है, फिर skip कर देना है, जो भी कोई ऐसा option हो, वो आपने सारे file skip कर देना है, इनको आपने delete नहीं करना है, अब हम इसको close कर देते हैं, अब आरी है हमारे third command की, दुबारा से run में जाएंगे, यहां पर आपको type करना होगा, percentage, EMP, इसके बाद फिर percentage, और OK पर क्लिक कर देना है, और फिर आपके सामने कुछ ऐसी files आगी हैं, कि आपके PCI laptop के लिए useless होती हैं, और इसकी speed को कम कर देती हैं, तो आपने इन सब भी files को control प्लस A बटन दबा कर सेलेक करना है, फिर mouse के right बटन क्लिक करके, यहां से इन files को delete कर देना है, इसके बाद आपने फिर yes पर क्लिक कर देना है, अगर कोई ऐसा option आए, तो आपने skip पर क्लिक करना है, फिर option आए skip पर क्लिक करना है, देखे friends, अब सारी जो useless files थी, इन तीन commands की वाया से delete हो गई है, PC या laptop की जो speed, फ्रेंट्स उम्मीद करता हूँ, इन तीनों commands के बारे में आपको जानकरी अच्छी लेगी होगी, और आप भी अपने PC लैप्टोप की speed को बहतर बना पाएंगे, हो सके तो प्लीज इस वीडियो को like कर दीजिएगा, अपने friends के साथ शेर कर दीजिएगा, ताकि वो भी इन commands का benefit उठा पाएं, उनको भी इन commands की जानकरी हो पाएं, और friends साथ में चैनल को subscribe करने का link दिया हुआ है, यहाँपर click करके आप Mr.Grow चैनल को subscribe कर सकते हैं, ताकि मैं जब भी कोई इस तरह की latest information वीडियो बनाकर आपके साथ share करूं, तो वो आपकी मिस ना हो, ठीक है प्रेंट जल्दी मिलते हैं एक और ने वीडियो के साथ,